हेलो फ्रेंड आई इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं question क्या कहता है the product of two numbers is 9,375 and the question when larger one is divided by the smaller is 15 the sum of the number is क्या कह रहा है question की दो value है मान लिजी x और y उनके बीच का जो product है वो कितना है 9,375 और question जब larger value for example अगर x large है हमान लेते हैं कि x is greater than y है तो x by y की जो value दी हुई है वो कितनी दी हुई है 15 ठीक है यह हमारा question है हमसे क्या find out करने के लिए बोल रहा है कि sum find की जिए x plus y find out करने के लिए बोल रहा है हमसे ठीक है तो हम आरे पास दो equation है एक ये वाली equation है और एक ये equation है इस equation से हम x y की value find out करेंगे तो हमें पता है कि x by y कितना है 15 है ठीक है तो यहां से अगर हम x की value find out करें तो कितना आ जाएगा 15 y value आ जाएगी और यहां x y का जो product दिया हुआ था 9,375 यहां पर अगर हम x की value put कर दें तो वो क्या हो जाएगी x की value हमने यहां find किये वो है 15 y तो 15 y into y equal to कितना हो जाएगा 9,375 it means y square बराबर हो जाएगा 9,375 by 15 और यह कितना निकल के आएगा 625 ठीक है और यहां से जब y square की y की value निकालेंगे तो square root कर देंगे y बराबर हो जाएगा under square 2625 और यह क्या value आती है हमें पता है कि इसकी जो square root आता है वो है 25 तो y की जो value निकल किया ही 25 x कितना था 15 y था it means 15 into 25 यह कितना हो जाएगा आपका हो जाएगा 375 मतलब x की value कितनी आ जाएगी 375 आ जाएगी और हमसे क्या पूछ रहा है x और y का product it means 375 plus 25 that's turn out to be 400 तो इन दोनों x और y का sum कितना है 400 है झाल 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 झाल